इस वीडियो के माध्यम से डिटेल में जानेंगे आप Zerodha के डीमेट अकाउंट का TPIN भूल चुके हैं, अब आप किसी भी स्टॉक को सेल नहीं कर पा रहे हैं, सो किस प्रकार आप Zerodha के डीमेट अकाउंट का TPIN को फॉरगेट करेंगे या फिर बोल सकते हैं कि किस प्रकार से एक नया TPIN generate करेंगे, तो डिटेल में इस वीडियो में जानेंगे। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रिंकू, आप देख रहे हैं रेगा फ्लिक इन्फो। TPIN को जनरेट करने के लिए सबसे पहले आपको Zerodha का kite एप्लीकेशन ओपन करना है। ओपन करने के बाद में आपने जो भी वॉच लिस्ट ऐड कर रखी होगी वो आपको दिखाई देगी। उसके बाद में आपको नीचे ऑप्शन दिखाई देते हैं, यहाँ पे जो आपका यूजर आईडी है एंड यूजर का लोगो है, बेसिकली यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आपकी प्रोफाइल आपको दिखाई देगी। यहाँ पे आपको काफी ऑप्शन आएंगे। प्रोफाइल का जो ऑप्शन है यहाँ पे क्लिक करेंगे। प्रोफाइल के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में आपकी जो भी बेसिक इंफॉर्मेशन है यानी कि डिटेल्स है वो आपको दिखाई देंगी। उसके बाद में यहाँ पे आप देखेंगे पैन कार्ड के जस्ट नीचे लिखा है डीमेट बीओ। डीमेट बीओ मतलब, डीमेट बीओ का मतलब होता है बेनिफिशरी ऑनर आइडेंटिफिकेशन नंबर, यानी कि जो BO ID है इसको आपको कॉपी कर लेना है क्योंकि इसकी आपको जरूरत पड़ने वाली है। दूसरा आपका पैन कार्ड नंबर। सो मैं जो भी मेरा आईडी है सिंपली वो कॉपी कर लेता हूँ। ये आधार कार्ड की तरह यूनिक होता है, सो आप इसको किसी के साथ भी शेयर ना करें। अभी आपने कुछ समय पहले आपका जो BO ID है वो कॉपी किया था, वो आईडी आप यहाँ पे डालेंगे एंड जो भी आपका पैन कार्ड नंबर है सिंपली वो डालेंगे। उसके बाद में नेक्स्ट करेंगे। सो मैं मेरा जो भी आईडी है वो डाल देता हूँ, पैन कार्ड नंबर डाल देता हूँ और नेक्स्ट कर देता हूँ। उसके बाद में आपको एक OTP भेजा जाएगा आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एंड रजिस्टर ईमेल आईडी पे। जो भी आपको OTP receive होता है वो OTP आपको डालना है। अगर आपको OTP नहीं मिलता है तो आप कुछ समय वेट कीजिए, आपको कुछ समय में मिल जाएगा। अगर नहीं मिलता है 15 मिनट के बाद आप एक फ्रेश जो OTP है वो जनरेट कर सकते हैं, बट ऐसा होगा नहीं कि आपको OTP ना मिले। अगर आपको ईमेल पे नहीं मिलता है तो आप सिंपली जो टेक्स्ट मैसेज है आपका इनबॉक्स चेक कीजिए, आपको OTP मिल जाएगा। सो एक बार मैं देख लेता हूँ कि मुझे OTP मिला है या नहीं। मुझे OTP मिल चुका है, मैंने OTP डाल दिया। उसके बाद मैं यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा। उसके बाद में यहाँ पे जो लास्ट प्रोसेस बचा है वो बचा है न्यू TPIN का, यानी कि हमको खुद से डिसाइड करना है कि हम हमारा जो TPIN है वो क्या रखना चाहते हैं। सो बेसिकली यहाँ पे सबसे पहले पूछा जा रहा है, ऊपर आप देखेंगे न्यू TPIN, यानी कि आप जो बनाना चाहते हैं वो TPIN यहाँ डालेंगे। उसके बाद में कंफर्म TPIN, यानी कि जस्ट अभी आपने डाले हैं वो वापस से आपको रिपीट करने हैं, यानी कि री एंटर करने हैं। TPIN कितने अंकों के होने चाहिए, यहाँ पे अंकों से मेरा मतलब ये है कि मैथ में होंगे basically, and minimum and maximum आपको जो 6 डिजिट है उनके आपको जो TPIN है वो बनाने होंगे। सो जो भी आपको TPIN बनाना है सिंपली वो आप डाल लीजिए। सबसे पहले एंटर कीजिए न्यू TPIN, उसके बाद में री एंटर TPIN कीजिए, उसके बाद में सबमिट कीजिए। सो मैं जो भी TPIN बनाना चाहता हूँ 6 अंकों का, वो TPIN मैं यहाँ पे डाल लेता हूँ। मैं अपना जो भी TPIN बनाना चाहता था वो मैंने डाल लिया। उसके बाद में सबमिट पे क्लिक करूंगा। उसके बाद में आप देखेंगे यहाँ पे एक अलर्ट जो मैसेज है सिंपली वो आ चुका है। यहाँ पे लिखा है TPIN अपडेट सक्सेसफुली, यानी कि आपका जो भी पुराना TPIN था अभी वो आपका रिजेक्ट हो चुका है, यानी कि वो काम में नहीं आएगा।
आपने जो अभी नया TPIN बनाया है उससे आप किसी भी स्टॉक को सेल कर सकते हो जो भी आपने डिलीवरी ले रखी है। सो कुछ इस प्रकार से आप नया TPIN क्रिएट कर सकते हैं। अगर आप Zerodha के बारे में अधिक जानना चाहते हैं, अधिक सीखना चाहते हैं, सो प्लेलिस्ट चेक कीजिए Zerodha का, आपको बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे। मैं मिलूंगा एक और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।